हेलो नमस्कार साथियों, मैं आपके लिए BA 1st year के Sociology के कुछ Important question लेके आया हूँ। तो क्वेश्चन है हमारा कि natedari व्यवस्था को परिभाषित कीजिए, समाज में natedari व्यवस्था का क्या महत्व है। अथवा में क्वेश्चन दिया है आपका, natedari व्यवस्था को परिभाषित कीजिए तथा इसके प्रमुख प्रकारों की विवेचना कीजिए। ठीक है, तो आंसर है हमारा कि natedari व्यवस्था प्रत्येक समाज में पाई जाने वाली एक ऐसी व्यवस्था है जो समाज के लोगों को भावात्मक सॉरी भावनात्मक व सामाजिक बंधनों में बांधती है और उनकी प्रतिस्थिति, अधिकार एवं कर्तव्यों का निर्धारण करती है। natedari से तात्पर्य उन संबंधों से है जिनसे व्यक्तियों के मध्य रक्त संबंध ज्ञात हो। ठीक है ना, व्यक्तियों के सम, व्यक्तियों के मध्य क्या हो, मतलब ब्लड का रिलेशन हो, अथवा जो संबंध समाज द्वारा अनुमोदित हों। घनिष्ठता, आत्मीयता व संबंधों में दूरी व निकटता के आधार पर ये natedari संबंध अनेक प्रकार के होते हैं। तो natedari व्यवस्था का अर्थ एवं परिभाषाएं देखते हैं हम। तो natedari सुव्यवस्थित सामाजिक संबंधों की वह व्यवस्था है जिसके द्वारा कुछ रक्त संबंधी एक दूसरे से अंतर संबंधित हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? अंतर संबंधित हो जाते हैं। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि natedari व्यवस्था में व्यक्ति तीन आधारों पर एक दूसरे से संबंधित हो जाते हैं। सबसे फर्स्ट है आपका रक्त के आधार पर, सेकंड है आपका समाज द्वारा अनुमोदित, और थर्ड है आपका विवाह संबंधी natedari. तो फर्स्ट हम देखते हैं रक्त के आधार पर। इसके अंतर्गत वे लोग आते हैं जिनमें परस्पर रक्त संबंध पाए जाते हैं, मतलब जिनका ब्लड का रिलेशन है एक दूसरे से साथ में। ठीक है, समाज द्वारा अनुमोदित क्या कह रहा है, इस natedari व्यवस्था के अंतर्गत वे संबंध आते हैं जिन संबंधों की स्वीकृति या अनुमति समाज प्रदान करता है। मतलब वे संबंध जिनकी अनुमति, ठीक है ना, समाज प्रदान करेगा, वो किसमें आ जाएगा आपका, समाज द्वारा अनुमोदित में। थर्ड आपका विवाह संबंधी natedari. इसके अंतर्गत उन लोगों को सम्मिलित किया जाता है जो वैवाहिक आधार पर एक दूसरे से संबंधित हो जाते हैं। ठीक है ना, मतलब विवाह के आधार पर। इसके बाद में रेडक्लिफ ब्राउन के अनुसार natedari प्रथा वह व्यवस्था है जो व्यक्ति को व्यवस्थित सामाजिक जीवन में परस्पर सहयोग करने की प्रेरणा देती है। मानव शास्त्रीय शब्दकोश के अनुसार natedari व्यवस्था में समाज द्वारा मान्यता प्राप्त वे संबंध आ सकते हैं जो अनुमानित और रक्त संबंधों पर आधारित हों। किस पर आधारित हों? जो अनुमान के आधार पर हों, अनुमानित के आधार पर और रक्त संबंधों के आधार पर हों।
रॉबिन फॉक्स का मत है कि natedari का तात्पर्य कुछ स्वजनों के मध्य स्थापित होने वाले संबंधों से है। स्वजन मतलब अपने मतलब परिवार के लोग, ठीक है ना। ये स्वजन चाहे वास्तविक हों अथवा कल्प कल्पित समान रक्त वाले हों, ठीक है ना। मतलब वास्तविक भी हो सकते हैं, कल्पित भी हो सकते हैं और समान रक्त वाले भी हो सकते हैं। natedari के प्रकार कितने होते हैं, जो भेद हैं आपके? तो <clears throat> प्रत्येक समाज में जन्म या विवाह के कारण कुछ मानव समूह एक दूसरे से अत्यंत घनिष्ठ रूप से संबंधित हो जाते हैं। प्रजनन की कामना की पूर्ति के परिणाम स्वरूप विभिन्न संबंधों का निर्माण होता है। इन संबंधों को natedari संबंध या इन संबंधों को नियंत्रित करने वाली व्यवस्था को natedari संबंध कहते हैं। इस प्रकार natedari व्यवस्था विवाह संबंध और रक्त संबंध पर आधारित होती है। जो natedari व्यवस्था होती है आपकी, वो किस पर आधारित होती है? विवाह संबंध पर या रक्त संबंध पर आधारित होती है। इन संबंधों के आधार पर natedari के निम्न दो भेद सभी समाजों में स्वीकृत हैं। फर्स्ट है आपका विवाह संबंधी natedari. तो विवाह के पश्चात केवल स्त्री और पुरुष में ही संबंध नहीं होता, अपितु तो इनसे संबंधित नातेदार एक दूसरे के संबंधी हो जाते हैं। उदाहरण के लिए पति पत्नी के साथ साथ दामाद, जीजा, फूफा, मौसा, साड़ू आदि बन जाता है और पत्नी, बहू, भाभी, देवरानी, जेठानी, चाची आदि बनती है। इसी प्रकार कुछ अन्य संबंधी साले, बहनोई, जीजा, साली, ससुर, दामाद, सास, बहू, देवर आदि बनते हैं। तो ये किसमें आ गया आपका? विवाह संबंधी natedari में। सेकंड आपका रक्त संबंधी natedari. इस संबंध में वे लोग आते हैं जो समान रक्त के आधार पर एक दूसरे से संबंधित होते हैं, जैसे माता पिता और उनके मध्य संबंध। कभी कभी ये रक्त संबंध काल्पनिक भी होते हैं। उदाहरण के लिए नीलगिरी की बहुपति विवाही टोडा जनजाति में सामाजिक पितृत्व एक विशेष संस्कार में पुरुषोत्तमी के आधार पर निर्धारित किया जाता है। इसके बाद है हमारा natedari व्यवस्था का महत्व अथवा उपयोगिता। तो natedari व्यवस्था समाज के गठन का प्रमुख आधार है, इसलिए सभी समाजों में natedari व्यवस्था पाई जाती है। रेमंड फिर्थ की मान्यता है कि natedari एक ऐसी छड़ है जिस पर एक व्यक्ति जीवन भर निर्भर रहता है। यह अनेक स्थितियों में व्यक्ति के व्यवहार को नियमित और नियंत्रित करती है। समाज में natedari व्यवस्था के प्रकार्यात्मक महत्व को अग्र प्रकार स्पष्ट किया जा सकता है। तो फर्स्ट है हमारे विवाह संबंधी नियमों का निर्धारण।
विवाह से संबंधित नियमों का निर्धारण निर्धारण natedari व्यवस्था के द्वारा किया जाता है। एक व्यक्ति के विवाह किसके साथ हो सकता है और किसके साथ नहीं हो सकता है, किस प्रकार के विवाह को अधिक मान्यता दी जाएगी, इसका जो निर्धारण है वो natedari व्यवस्था के अंतर्गत होता है। अंतर्विवाह, बहिर्विवाह, समलिंगी सहोदर, विषमलिंगी सहोदर विवाह आदि से संबंधित नियम natedari व्यवस्था द्वारा सुनिश्चित किए जाते हैं। उदाहरण के लिए दक्षिण क्षेत्र में मामा भांजी विवाह उचित माना जाता है, जबकि उत्तरी क्षेत्र में इसे निषिद्ध माना जाता है, मतलब गलत माना जाता है। सेकंड है हमारा सामाजिक व्यवहार का निगमन सॉरी नियमन। व्यक्ति के आचरण पर नियंत्रण रखने में natedari की महत्वपूर्ण भूमिका है। किसी विशिष्ट अवसर पर विशिष्ट natedari से जिस प्रकार के व्यवहार की अपेक्षा की जाती है, व्यक्ति स्वयं को उसी प्रकार के व्यवहार करने के लिए बाध्य महसूस करता है। इस प्रकार natedari व्यवस्था सामाजिक व्यवस्था व्यवहारों को समाज के आदर्शों के अनुरूप बनाए रखने में योगदान देती है। थर्ड है हमारा सामाजिक सांस्कृतिक निरंतरता बनाए रखना। natedari व्यवस्था के अंतर्गत लोग इस बात पर ध्यान रखते हैं कि समाज के व्यवहार, आदर्श और सांस्कृतिक मूल्य एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित होते रहे। संभवतः इसी उद्देश्य को लेकर समाज ने natedari को व्यक्ति के जीवन की दो महत्वपूर्ण घटनाओं से विशेष रूप से जोड़ा है। वो घटना कौन सी है? विवाह है आपका एवं उत्तराधिकार। फोर्थ हमारा वंश एवं उत्तराधिकार का निर्धारण। वंशक्रम और वंशावली का निर्धारण natedari के आधार पर किया जाता है। वंशक्रम संबंधी जानकारी के द्वारा यह सुनिश्चित होता है कि एक पूर्वज किन किन व्यक्तियों का संबंध है, ठीक है ना, ये मतलब एक जो पूर्वज हैं उनका किन किन व्यक्तियों से संबंध है। अपने पूर्वजों के बारे में ज्ञान प्राप्त कर वह व्यक्ति महसूस करता है कि वह इतिहास विहीन नहीं है। एक व्यक्ति की संपत्ति का उत्तराधिकारी कौन होगा या उसका हस्तांतरण किन व्यक्तियों में और कितना कितना होगा, यह natedari के आधार पर निश्चित होता है। फिफ्थ है हमारा आर्थिक हितों का संरक्षण। मोरडाक का मत है कि natedari समूह एक रक्षा पंक्ति का प्रतिनिधित्व करते हैं, अर्थात किसी भी संकट या परेशानी के समय जब व्यक्ति को किसी भी सहायता की आवश्यकता होती है तो सबसे पहले उसके नातेदार ही उसकी सहायता के लिए आगे आते हैं, क्योंकि natedari संबंध अत्यंत घनिष्ठ होते हैं और सभी नातेदार पारस्परिक उत्तरदायित्व के द्वारा बंधे होते हैं। किसी भी आर्थिक कार्य को पूरा करने में भी अपने रक्त संबंधों सॉरी संबंधियों व विवाह संबंधियों से ही सहयोग की अपेक्षा की जाती है।
सिक्स पॉइंट हमारा सामाजिक संगठन। natedari व्यवस्था सामाजिक संगठन का मौलिक अधिकार है, क्योंकि समाज सहयोग, सहानुभूति, उत्तरदायित्व, पूर्ति की भावना, घनिष्ठता आदि ये सभी तत्व जो सामाजिक संगठन को बनाए रखने के लिए आवश्यक हैं, natedari व्यवस्था में भी पाए जाते हैं। ठीक है, तो यह है आपका लॉन्ग क्वेश्चन। Thank you.